हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello दोस्तों, स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS Hindi पे। मैं Lalita Dahiya. दोस्तों, कनाडा एक बहुत बड़ा डेस्टिनेशन है भारतीय और विश्व के अलग अलग देशों के लोगों के लिए एक डेस्टिनेशन के तौर पे। हम यहाँ पे फिलहाल भारतीयों की बात करेंगे। कनाडा सरकार के द्वारा जनवरी 2024 में कुछ प्रतिबंध लगाए गए प्रवासियों के आगमन को लेके। इन प्रतिबंधों के बाद वहां पे LMIA work permit खासा चर्चा में आया, यानी ये भारतीयों के लिए एक वैकल्पिक मार्ग बन गया है कनाडा जाने के लिए। आज की संक्षिप्त परिचर्चा में हम LMIA work permit को समझेंगे और ये जानेंगे कि आखिर कनाडा इतनी बड़ी डेस्टिनेशन क्यों बना हुआ है भारतीयों के। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, जैसा कि बताया कि जनवरी 2024 में कनाडा सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया था, अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के प्रवेश पर प्रवेश सीमा लगा दी थी। इस घोषणा में क्या-क्या किया था ध्यान रखिएगा। पहली बात तो ये घोषणा स्थायी नहीं है, ये अस्थायी घोषणा है, यानी 2025 के अंत में कनाडा इसको एक बार फिर से रिव्यू करेगा। लेकिन इस घोषणा के तहत क्या-क्या किया गया था, एक तो छात्रों की जो सीमा थी उस पर सीमा लगा दी थी। 2023 की तुलना में 35% कम छात्रों को ही वीजा देने की बात की गई थी कनाडा की इस घोषणा के द्वारा, पहली बात। दूसरा मुद्दा, इसमें post graduation work permit programme में भी कुछ संशोधन की घोषणा की थी। और तीसरा मुद्दा, जो ग्रेजुएशन में स्टूडेंट हैं वो अपने जीवन साथी को लेके जाएंगे तो उन्हें work permit नहीं मिलेगा, इस तरीके की कुछ घोषणाएं की जिसने काफी लोगों के रोजगार और कनाडा जाने का जो रास्ता है उसके ऊपर प्रतिबंध लगा दिए। तो ऐसे में विकल्प, दूसरा विकल्प भारतीयों ने खोजा और वो विकल्प है LMIA work permit. अब हम समझेंगे कि सबसे पहले तो मैं ये समझाने का कोशिश करूंगी कि ये निर्णय क्यों लिया था कनाडा सरकार ने। तो पहला रीजन तो ये था कि कनाडा में आवास संकट, विदेशी छात्रों की बड़ी संख्या के चलते आवास संकट बढ़ा, किराए में बढ़ोतरी हुई, जितने स्टूडेंट्स हैं उसकी तुलना में वहां पे रोजगार के अवसर कम थे। दूसरा, वहां पे कुछ निजी शिक्षण संस्थानों द्वारा उच्च ट्यूशन फीस के बावजूद जो घटिया शिक्षा देने के बारे में भी चिंता जाहिर की जा रही थी। ये कुछ कारण थे जिसके चलते कनाडा ने प्रतिबंध लगा दिए। इन प्रतिबंधों के बीच LMIA work permit एक विकल्प के तौर पे उभरा। विशेष तौर पे हम यहाँ पे भारतीयों की बात करेंगे। ये LMIA work permit क्या है? वहां पे जो स्थानीय नियोक्ता हैं, स्थानीय जो कंपनियां हैं, उनको ये राइट है, ये अधिकार दिया गया है कि यदि वो स्थानीय लोगों को भर्ती करने में विफल होते हैं, यानी किसी रोजगार के लिए यदि स्थानीय लोग नहीं मिलते हैं काम करने के लिए, तो कनाडाई नियोक्ता को विदेशी कर्मचारियों को काम करने की अनुमति दी गई है इस LMIA work permit के तहत। यानी किसी कंपनी को कोई कर्मचारी काम पे रखना है, कनाडा में यदि कोई कर्मचारी नहीं मिला तो इस work permit के तहत वो विदेशों से कर्मचारी मंगवा सकती है अपनी कंपनी या जो भी उसका व्यापार है उसमें काम करने के लिए। ये है प्रावधान। अब इसमें होगा क्या, नियोक्ताओं को यानी कनाडा की जो कंपनियां हैं उनको अपनी नौकरी की आवश्यकताओं को जो कनाडा की आधिकारिक एक वेबसाइट है उस पर पोस्ट करना होगा और पात्र विदेशी कर्मचारी इसके माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, किसी कंपनी को 20 प्लम्बर चाहिए और वो प्लम्बर उसे कनाडा में नहीं मिले तो वो पोस्ट करेगी कि हमारी ये कंपनी है, ये नाम है, हमें जो है 20 प्लम्बर चाहिए और इस योग्यता वाले जो लोग हैं फिर आवेदन कर सकते हैं इस कंपनी में। यहाँ पे इस कंपनी को पोस्ट करने से पहले ये लगभग प्रूफ करना पड़ेगा, यानी विदेशी कर्मचारी की आवश्यकता है। इससे ये भी पता चल पाएगा कि जो कनाडाई कर्मचारी है या स्थानीय निवासी हैं वो काम करने के लिए उपलब्ध नहीं है, अतः हमें विदेशों से कर्मचारी चाहिए काम करने के लिए। तो ये पूरी की पूरी व्यवस्था की गई है। इस व्यवस्था के तहत कंपनी जो डिमांड है उसको बताती है और आवेदन जो आवेदक हैं अपनी कैटेगरी, अपनी क्वालिफिकेशंस के आधार पे उसमें आवेदन कर सकते हैं। और जब उनका चयन हो जाएगा, मान लीजिए किसी कर्मचारी का जब कंपनी में चयन हो जाएगा तो उन्हें work permit की जरूरत होगी और इसकी एक प्रोसेस बनाई गई है, इस प्रोसेस के तहत उसे work permit मिल जाएगा। यानी अब ये वैकल्पिक मार्ग हो गया कई भारतीयों के लिए जब वो इस LMIA work permit के तहत कनाडा में जाते हैं काम करने के लिए। ये है पूरी की पूरी व्यवस्था। आजकल भारतीयों में इसका क्रेज क्यों बढ़ रहा है? तो सबसे पहला रीजन है कनाडा ने ये जो सीमा लगाई छात्रों के प्रवेश पर, इससे प्रतिस्पर्धा बढ़ गई क्योंकि 35% छात्र कम लेगा वो, तो प्रतिस्पर्धा बढ़ गई। तो ऐसे में दूसरे मार्गों की लोकप्रियता बढ़ेगी, जैसे इस work permit मार्ग की लोकप्रियता बढ़ी, यानी एक रीजन ये है। दूसरा रीजन दोस्तों ये समझने का है कि श्रमिकों की कमी को देखते हुए, कनाडा में श्रमिकों की कमी है और बहुत सारे कार्य हैं, जैसे खेत है, डेयरी है, श्रमिक, रसोईया, वेल्डर, प्लम्बर, बढ़ई, देखभाल करने वाले, स्वास्थ्य और प्रौद्योगिकी क्षेत्रों में भी बहुत सारी रिक्तियां हैं और भारत में ऐसी क्वालिफिकेशन वाले काफी सारे लोग हैं। तो वो कनाडा यानी वहां पे डिमांड है, भारत में सप्लाई है, तो दोनों का कॉम्बिनेशन है, तो ये एक बेहतर जरिया हो सकता है भारतीयों के लिए कनाडा जाने का। तीसरा इसके पीछे लॉजिक दिया जा रहा है इसका क्रेज बढ़ने का, LMIA कार्यक्रम उन व्यक्तियों के लिए एक व्यवहार्य मार्ग प्रदान करता है जो छात्र वीजा या अन्य आवर्जन धाराओं के मानदंडों को पूरा नहीं करते। दो बातें कही गई हैं, एक तो LMIA work permit में छात्र वीजा की तुलना में काफी कम पैसा खर्च होता है। यदि हम छात्र वीजा की बात करें तो लगभग 23 लाख रुपए चाहिए और उसके बाद लगभग 20,600 डॉलर दिखाने भी होते हैं ताकि ये दिखाया जा सके कि छात्र अपने साल भर का खर्चा निकाल सकता है। उसकी तुलना में इस L M L M I A work permit के लिए काफी कम पैसा चाहिए। दूसरी बात, इंग्लिश, स्पोकन इंग्लिश और अन्य जो क्वालिफिकेशंस हैं वो भी छात्र वीजा की तुलना में कम चाहिए। यहाँ पे मात्र 4.5 टू 5.5 बैंड के बीच यदि स्कोर प्राप्त किया है तो भी कुछ नौकरियों में स्थान प्राप्त हो जाता है। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी कम चाहिए, पैसा भी कम लग रहा है और कहीं ना कहीं जॉब सिक्योरिटी भी है, वहां पे जाके काम के लिए जा रहे हैं, तो इसलिए इस तरीके के work permit का प्रभाव बढ़ रहा है। कुछ डेटा ये बताते हैं कि छात्र, मैक्सिमम छात्र भी वहां पे पढ़ने के लिए नहीं जाते हैं, वहां पे पढ़ना सेकेंडरी होता है, वो तो एक बहाना होता है, बेसिकली काम करने के लिए ही वहां पे जाते हैं। तो ऐसे में जब सीधा work permit मिल रहा है तो फिर इनको ना तो ट्यूशन फीस भरनी पड़ेगी, ना रहने में बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ आएंगी और इनको जा जाके सीधा काम भी मिल जाएगा। तो इसलिए इस तरीके के जो LMIA work permit है, इनका क्रेज भारतीयों के बीच बड़े स्तर पे बढ़ रहा है, ध्यान रखिएगा। आगे है एक मुद्दा ये है कि क्या इस work permit के तहत स्थायी वीजा मिल जाएगा। ध्यान रखिएगा, स्थायी निवास यानी जो वहां की परमानेंट रेजिडेंटशिप है वो मिल जाएगी। तो कोई गारंटी नहीं है कि जिसके पास LMIA work permit, permit है उसको वहां की स्थायी नागरिकता मिल जाए। वहां की स्थायी नागरिकता लेने के लिए एक्सप्रेस जो एंट्री आवर्जन प्रक्रिया है, जो वहां के प्रक्रिया है, नियम है, उनको पूरा करना जरूरी है। हालांकि कुछ बैन भी नहीं है, लेकिन यदि आप उन आवर्जन प्रक्रिया को पूरा करते हो तो आपको वहां की पीआर भी मिल सकती है, ठीक है। लेकिन हाँ, इस work permit का मतलब ये नहीं है कि आपको वहां की जो परमानेंट रेजिडेंटशिप है यानी पीआर है वो ऑटोमेटिकली मिल जाएगी। ये है पूरे का पूरा मुद्दा जो हमें समझना था। यानी यहाँ तक हमने छोटा सा मुद्दा देखा जिसमें क्या कारण है, ये LMIA work permit क्या है, इसका क्रेज बढ़ने के पीछे क्या कारण है। अगला मुद्दा हम समझते हैं कि कनाडा एक बड़ी डेस्टिनेशन क्यों बना हुआ है भारतीयों के लिए। ध्यान रखिएगा, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, न्यूजीलैंड जैसे गुणात्मक पूर्ण शिक्षा जो प्रदाता, उनके बावजूद कनाडा प्राथमिक सोर्स बना हुआ है, प्राथमिक पसंद बना हुआ है। उसका पहला रीजन है पढ़ाई के बाद घर बसाने का अवसर। कनाडा की नीति में बदलाव के बावजूद कनाडा अन्य देशों की तुलना में काफी लिबरल है कि वहां पे जो पढ़ाई कर रहा है उसके बाद वहां पे बसने के लिए काफी लिबरल लॉज हैं कनाडा के अंदर। ध्यान रखिएगा, शिक्षा पूरी करके work permit प्राप्त करने के पात्र हैं और बाद में स्थायी निवास के लिए भी आवेदन कर सकते हैं, यानी वहां के जो लॉज हैं, नियम हैं, वो काफी सरल हैं। साथ ही उच्च वीजा सफलता दर, दूसरे देशों की तुलना में यहाँ पे वीजा की जो सफलता दर है वो लगभग मतलब काफी ज्यादा है, कुछ मामलों में हंड्रेड परसेंट है। तो इसलिए भी छात्र कनाडा को प्रेफरेंस देते हैं या जो लोग काम करने के लिए जाना चाहते हैं। साथ ही मौजूदा भारतीयों की उपस्थिति, वहां पे 3.8 लाख से अधिक भारतीय, ध्यान रखिएगा अंतरराष्ट्रीय छात्रों का, यानी जितने टोटल इंटरनेशनल स्टूडेंट वहां पे पढ़ रहे हैं उन टोटल हंड्रेड परसेंट में से थर्टी सेवन परसेंट भारतीय हैं। तो ऐसे में एक माहौल, भारतीय माहौल उनको मिल जाता है, ध्यान रखिएगा। इसलिए कनाडा स्टूडेंट्स के लिए पहली प्राथमिकता बना हुआ है। तो दोस्तों ये एक संक्षिप्त जो परिचर्चा थी जिसमें LMIA work permit और क्या सैंक्शंस लगाए थे, क्या प्रतिबंध लगाए थे कनाडा गवर्नमेंट ने, वो सारे हमने समझे। आपके क्या विचार हैं इस LMIA work permit को लेके अपने, हालांकि इसमें भी काफ़ी सारे लूप होल्स हैं, उनकी बात कभी अन्य परिचर्चा में करेंगे, ठीक है। तो अपने कमेंट, अपने विचार कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ध्यान रखिएगा। अगला मुद्दा है, यदि आप 2025, 26 या 27 में UPSC का अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो आप हमारे P2I फाउंडेशन बैच से जुड़ सकते हैं। पीटी मेंस इंटरव्यू यानी समग्र प्रिपरेशन एक बैच के माध्यम से पंद्रह मई तक ऑफर चल रहा है, समर सेल चल रही है। यदि एडमिशन लेना है तो एलडी लाइव कोड का प्रयोग करके आप एडमिशन लेते हैं तो मात्र छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में ये कंप्लीट बैच आपको मिल जाएगा, जिसमें GS foundation, essay, current affair, C SAT सब कुछ इंक्लूड है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगर वैकल्पिक विषय चुनना है तो इतिहास और PSIR हिंदी माध्यम में अवेलेबल हैं, उपलब्ध हैं मात्र चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में। एलडी लाइव कोड के साथ आप इससे भी जुड़ सकते हैं। बाकी इंग्लिश मीडियम में ये सारे ऑप्शनल अवेलेबल हैं। अगर आपको एडमिशन लेना है तो StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पे जाइए या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, उस लिंक पे जाइए, लिंक पे एलडी लाइव कोड का प्रयोग कीजिए और मात्र छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में फाउंडेशन बैच से जुड़ जाइए। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Lalita Dahiya academy Telegram channel, Instagram और फेसबुक पर। आशा करती हूँ परिचर्चा समझ आई होगी। मिलेंगे इसी तरीके की अगली परिचर्चा में, तब तक के लिए जय हिंद, जय thank you so much.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.